हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग देखेंगे coordination chemistry. Coordination chemistry किसको कहते हैं उसके बारे में जानेंगे। उसके बाद देखेंगे हम लोग Addition Compound, ठीक है। सबसे पहला जो देखेंगे वो क्या देखेंगे, coordination chemistry किसको कहते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या देखेंगे, Addition Compound. उसके बाद देखेंगे types of addition compound. Types of addition compound दो टाइप का होता है, एक Doul Salt होता है, एक क्या होता है Coordination Compound, ठीक है। Coordination Compound को ही क्या कहते हैं, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कहते हैं, ठीक है। तो इन सभी टॉपिक पे आज हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहला है coordination chemistry. Coordination chemistry कहते किसको हैं इसके बारे में जानते हैं सबसे पहला। तो Coordination Chemistry उपसहसंयोजक रसायन, ठीक। उपसहसंयोजक रसायन, सबसे पहला बात तो ये केमिस्ट्री का एक क्या है, चैप्टर है। केमिस्ट्री का क्या है, एक चैप्टर है, तो इसलिए इसको क्या कह सकते हैं, केमिस्ट्री का एक ब्रांच भी कह सकते हैं, ठीक है। क्या कह सकते हैं, केमिस्ट्री का एक ब्रांच या शाखा, ठीक है। क्या कह सकते हैं, शाखा, ठीक है। तो सबसे पहला बात यह केमिस्ट्री का क्या है, एक ब्रांच है, ठीक है। इसमें हम लोग अब पढ़ते क्या है, केमिस्ट्री का एक चैप्टर है, एक ब्रांच है, एक टुकड़ा है, एक भाग है, ठीक है। इसमें हम लोग पढ़ते क्या है उसके बारे में देखेंगे। तो इसमें वो सब यौगिक के बारे में पढ़ा जाता है जो क्या होगा, जटिल होगा, ठीक है। उन सभी यौगिक के बारे में पढ़ा जाएगा जो क्या होगा, जटिल होगा। अब जटिल क्या मतलब समझते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए एफ ई टू है, एफ ई या तो दो बंधन बनाता है या तो एफ ई कितना बंधन बनाता है, तीन बंधन बनाता है, ठीक है। एफ ई कितना बंधन बनाता है, या तो दो बंधन बनाता है या तो तीन बंधन बनाता है। लेकिन यही एफ ई जो है कभी कभी क्या करता है, छह बंधन बनाने लगता है। कितना बंधन बनाने लगता है, छह बंधन बनाने लगता है, ठीक है। तो इस टाइप का जो कंपाउंड बनेगा उस उसी कंपाउंड को क्या कहते हैं, जटिल यौगिक कहते हैं, ठीक है, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कहते हैं, ठीक है। मतलब वो सारा कंपाउंड जो क्या होगा, आपको लगेगा कुछ और, जनरली जितना होना चाहिए, सामान्यतः जितना होना चाहिए उतना ना बंधन बना के उससे ज़्यादा बना ले। बनाना चाहिए था दो, बना लिया चार या पाँच बना लिया या छः बना लिया, ठीक है। बनाना चाहिए था तीन, बना लिया छः बना लिया या चार बना लिया या पाँच बना लिया, ठीक है। तो इस तरीके से बनाना कुछ चाहिए, सामान्यतः वो बंधन दो या तीन बनाना चाहिए, लेकिन कितना बना लिया, चार या पाँच छः कुछ भी बना लिया, ठीक है। तो इस टाइप का जो यौगिक बनेगा इसी यौगिक को क्या कहेंगे हम लोग, कोऑर्डिने सॉरी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, जटिल यौगिक, ठीक है। तो उन्हीं सब यौगिक के बारे में किस में पढ़ेंगे, उपसहसंयोजक रसायन में, coordination chemistry में, ठीक है। और इसका सबसे बड़ा जो सिंबल होगा वो क्या होगा, जटिल यौगिक का, उसमें क्या होगा, स्क्वायर ब्रैकेट होगा, इस टाइप का होगा, ठीक है। जैसे F E C N six, ठीक है, ये देखिए ये क्या है, Fe कितना बंधन बना रहा है, छह बंधन बना रहा है, Fe C N six, इसका मतलब छह बंधन बना रहा है। तो इसका मतलब क्या है, ये क्या है, ये जटिल यौगिक है। और जटिल यौगिक का सबसे बड़ा सिंबल क्या है, सबसे ये क्या है होगा, स्क्वायर ब्रैकेट होगा, ठीक है। अगर स्क्वायर ब्रैकेट दिख रहा है इसका मतलब क्या होगा, जटिल यौगिक होगा, ठीक है। तो coordination chemistry में हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे, जटिल यौगिक के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे, जटिल यौगिक के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। और केमिस्ट्री का क्या है, ये एक ब्रांच है, ठीक है। तो उपसहसंयोजक रसायन किसको कहेंगे, उपसहसंयोजक रसायन किसको कहेंगे, केमिस्ट्री का क्या होगा, सबसे पहला बात तो एक क्या होगा, ब्रांच होगा, और दूसरा बात क्या होगा, इसमें क्या पढ़ेंगे, जटिल यौगिक के बारे में, ठीक है। केमिस्ट्री का वह ब्रांच या शाखा जिसमें हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे, जटिल यौगिक के बारे में पढ़ेंगे, उसी को क्या कहेंगे, उपसहसंयोजक रसायन या फिर coordination chemistry, ठीक है। जटिल यौगिक किसको कहेंगे, जो पागल सब होगा। मान लीजिए जो दो बॉन्ड बनाना चाहिए था, तीन बॉन्ड बनाना चाहिए था, वो कितना बॉन्ड बनाने लगे, छह बॉन्ड बनाने लगे, ठीक है। तो इसी को क्या कहते हैं, जटिल यौगिक कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, जटिल यौगिक कहते हैं, ठीक है। समझ में आ गया। तो सबसे पहला बात क्या हो जाएगा, coordination chemistry. केमिस्ट्री का क्या है, एक ब्रांच है जिसके अंदर अंतर्गत हम लोग क्या पढ़ते हैं, जटिल यौगिक के बारे में, ठीक है। तो coordination chemistry किसको कहेंगे, रसायन का वह शाखा जिसमें हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे, जटिल यौगिक के बारे में अध्ययन करते हैं, उसी को क्या कहते हैं, उपसहसंयोजक रसायन कहते हैं, ठीक है। समझ में आ गया। इसके आगे अब हम लोग देखेंगे, देखिए उपसहसंयोजक रसायन किसको कहते हैं, रसायन की वह शाखा जिसमें हम लोग किसके बारे में पढ़ते हैं, जटिल यौगिक के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। जटिल यौगिक के बारे में अध्ययन करते हैं उसे क्या कहते हैं, उपसहसंयोजक रसायन कहते हैं, ठीक है। coordination chemistry किसको कहेंगे, जिसमें हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे, जटिल यौगिक के बारे में, ठीक है। जटिल यौगिक का मतलब वही हो गया, ठीक है, जिसमें क्या होगा, स्क्वायर ब्रैकेट होगा, ठीक है। और सामान्यतः जितना बंधन बनाना चाहिए तत्व उससे ज्यादा बंधन बना ले, तो उसी यौगिक को क्या कहेंगे, जटिल यौगिक कहेंगे, ठीक है। तो क्या रसायन का वह शाखा जिसमें हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे, जटिल यौगिक के बारे में पढ़ेंगे, उसी को क्या कहेंगे, उपसहसंयोजक रसायन कहते हैं। जटिल यौगिक का सिंबल क्या हो जाएगा, जिसमें क्या होगा, स्क्वायर ब्रैकेट होगा। और जितना बंधन बनाना चाहिए, दो बंधन बनाना चाहिए, तीन बंधन बनाना चाहिए, लेकिन वही यौगिक कितना, चार बंधन बनाने लगे, छह बंधन बनाने लगे, तो इस टाइप के यौगिक को क्या कहेंगे, जटिल यौगिक कहेंगे, ठीक है। चलिए आइए इसके आगे हम लोग देखते हैं। अब है Addition Compound, ठीक है। Addition Compound को हिंदी में कहते हैं योगात्मक यौगिक, ठीक है, योगात्मक यौगिक। Addition Compound कहते किसको है, सबसे पहले इसके बारे में देखेंगे। मान लीजिए आपको शुगर दे दिया जाए, ठीक है, शुगर दे दिया जाए और साल्ट दे दिया जाए, नमक, ठीक है। शुगर और साल्ट को अगर आपको मिश्रित करना होगा तो क्या करेंगे, शुगर भी एक कंटेनर में डालेंगे, ठीक है, शुगर भी मान लीजिए इस कंटेनर में इस दोनों को मिश्रित करना है, ठीक है, शुगर भी डाल देंगे इसमें, ठीक है, और साल्ट भी इसमें डाल देंगे, नमक भी डाल देंगे, चीनी भी डाल देंगे। तो इस दोनों को अगर मिलाना होगा तो हो सकता है कि ये पूरे तरीके से नहीं मिले, ठीक है, शुगर को मिलाना होगा और साल्ट को मिलाना होगा, दोनों को मिला लेंगे लेकिन मन में नहीं लगेगा कि पूरी तरीके से मिला हुआ है। क्यों? क्योंकि ये क्या है, सॉलिड है, दोनों क्या है, सॉलिड है, ठीक है। तो दोनों को मिलाने के लिए अगर हम शुगर का क्या बना लें, जली विलयन बना लें, ठीक है, शुगर का क्या बना लें, जली विलयन बना लें, और साल्ट का भी क्या बना लें, जली विलयन बना लें, तब दोनों को अगर मिलाया जाएगा तो वो पूरी तरीके से मिल जाएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार से एक एग्जांपल ले रहे हैं, ठीक है। मान लीजिए कि कोई एक्स पदार्थ है, ठीक है, और कोई पदार्थ वाई है, ठीक है, कोई पदार्थ एक्स हो गया, कोई पदार्थ क्या हो गया, वाई हो गया। अब अगर इस दोनों को सही तरीके से मिलाना है तो क्या करेंगे, एक्स का क्या बनाएंगे, जली विलयन बनाएंगे, ठीक है, एक्स का क्या बनाएंगे, जली विलयन बनाएंगे, और वाई का भी मिलाना, एक्स वाई दोनों को मिलाना है तो दोनों का क्या किया, जली विलयन बना लिए, ठीक है, दोनों का क्या किए, जली विलयन बना लिए, एक्स का भी जली विलयन बना लिए और वाई का भी क्या किए, जली विलयन बना लिए। ये एक्स हो गया, ये का क्या हो गया, वाई हो गया, ठीक है। दोनों का जली विलयन बनाने के बाद दोनों को क्या करेंगे, एक में मिश्रित कर देंगे, ठीक है, दोनों को क्या करेंगे, एक में मिश्रित कर देंगे, ठीक है। दो पदार्थ लिए थे, एक एक्स था, एक क्या था, वाई था, ठीक है, दोनों का क्या किए, जली विलयन बनाना था, ठीक है, तो जली विलयन बना लिए और दोनों को क्या कर दिए, एक में डाल दिए। तो इसमें क्या आ जाएगा, एक्स और वाई का भी, एक्स और वाई का क्या आ जाएगा, सॉल्यूशन आ जाएगा, इसमें एक्स वाई का क्या आ जाएगा, सॉल्यूशन आ जाएगा, ठीक है। अब मन में होगा कि ये तो मिश्रित हो गया, एक्स और वाई क्या हो गया, मिश्रित हो गया। अगर यहां से भी मन में लग रहा है थोड़ा सा भी कि मिश्रित नहीं हुआ है तो इसको क्या करेंगे, हीट कर देंगे, ठीक है, इसको क्या कर देंगे, गर्म कर देंगे, गर्म कर देंगे, ठीक है। गर्म कर देने के बाद क्या होगा, ये वाष्प में परिवर्तित होने लगेगा। इसको गर्म करने के बाद क्या होगा, वाष्प में परिवर्तित होने लगेगा। जब वाष्प में परिवर्तित होने लगेगा तो इस वाष्प को क्या करेंगे, एक बर्तन में क्या कर लेंगे, जमा कर लेंगे। इस वाष्प को क्या कर लेंगे, एक बर्तन में क्या कर लेंगे, जमा कर लेंगे, ठीक है। इस वाष्प को क्या किए, एक बर्तन में जमा कर लिए, ठीक है। जमा करने के बाद इसको क्या करेंगे, संघनित करा लेंगे। इसको क्या करेंगे, जमा करने के बाद क्या कर लेंगे, संघनित करा लेंगे। संघनित कराने के बाद क्या होगा, ये हमारे पास क्रिस्टल के जैसा, रवादार जैसा क्या प्राप्त होगा, एक यौगिक प्राप्त होगा, ठीक है। इसी यौगिक को हम लोग क्या कहते हैं, Addition Compound कहते हैं, योगात्मक यौगिक कहते हैं। फिर से देखिएगा, सबसे पहला काम क्या किए, एक्स और वाई का लिए, ठीक है, दोनों का क्या किए, जली विलयन बनाए। एक्स और वाई का क्या किए, जली विलयन बनाए। जली विलयन बनाने के बाद दोनों को क्या किए, एक दोनों को क्या किए, मिश्रित किए, ठीक है। तो एक मिश्रण प्राप्त हुआ, एक्स और वाई का क्या किया, जलीय विलयन बनाए, ठीक है। दोनों का क्या किए, दोनों को फिर मिश्रित किए, तो मिश्रित करने के बाद क्या हुआ, हमको एक मिश्रण प्राप्त हुआ, ठीक है। एक्स और वाई के जलीय विलयन को मिश्रित किए तो एक मिश्रण प्राप्त हुआ। इस मिश्रण को क्या किए हम लोग, गर्म कर दिए, ठीक है। इस मिश्रण को क्या किए, गर्म कर दिए। तो गर्म करने के बाद ये किसमें चेंज हो जाएगा, वाष्प में चेंज हो जाएगा। वाष्प में चेंज होने के बाद ये क्या, वेपर में चेंज हो जाएगा। और वेपर जो होता है वो क्या होता है, समांगी मिश्रण होता है। और समांगी मिश्रण हो गया तो एक जैसा मिश्रण हो गया। अब इसमें कोई गुंजाइश नहीं है कि नहीं मिला होगा, ठीक है, ये पूरी तरीके से मिल गया होगा। क्या है कि वाष्प जो होता है वो क्या होता है, समांगी मिश्रण होता है, ठीक है। तो अब ये वाष्प जब बन गया तो इसको क्या करेंगे, एक बर्तन में जमा कर लेंगे, ठीक है। एक बर्तन में क्या कर लिए, इसको जमा कर लिए, ठीक है। जमा करने के बाद इसको क्या करा लेंगे, संघनित करा लेंगे। संघनित कराने के बाद क्या होगा, हमको रवादार के जैसा क्या होगा, ठोस एक यौगिक प्राप्त होगा, ठीक है। रवादार के जैसा क्या होगा, यौगिक प्राप्त होगा, जिसको क्रिस्टल के जैसा भी यौगिक कह सकते हैं, ठीक है। क्रिस्टल के जैसा यौगिक प्राप्त होगा। इसी यौगिक को क्या कहते हैं, एडिशन यौगिक कहते हैं, Addition Compound कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं इसको, एडिशन, Addition Compound कहते हैं, ठीक है। इसी यौगिक को क्या कहेंगे, Addition Compound कहेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला काम क्या किए, दोनों का जलीय विलयन लिए। अगर दो पदार्थ को मिश्रित करना है तो दोनों का क्या किए, जलीय विलयन लिए। दोनों का जलीय विलयन लेने के बाद क्या किए, मिला दिए दोनों को, तो हमको क्या हुआ, एक मिश्रण प्राप्त हुआ। मिश्रण को क्या किए, गर्म किए। गर्म करने के बाद क्या किए, उसको वाष्पीकृत कराए। वाष्पीकृत कराने के बाद क्या किए, उसको संघनित कराए। संघनित कराने के बाद ये क्रिस्टल के जैसा एक कंपाउंड प्राप्त हुआ, ठीक है। क्रिस्टल यानी कि रवादार, ठीक है। क्रिस्टल के जैसा क्या प्राप्त हुआ, यौगिक प्राप्त हुआ। इसी यौगिक को हम लोग क्या कहते हैं, Addition Compound कहते हैं, ठीक है। इसी यौगिक को क्या कहते हैं, Addition Compound कहते हैं। तो सबसे पहला काम क्या किए, मिलाए, ठीक है। सबसे पहला काम क्या किए, मिलाए, ठीक है। दूसरा काम क्या किए, वाष्पीकृत कराए। दूसरा काम क्या किए, वाष्पीकृत करवाए, ठीक है। दूसरा काम क्या किए, वाष्पी वाष्पीकृत कराए मतलब वेपोराइजेशन कराए। उसके बाद क्या कराए, संघनित कराए, ठीक है, संघनित कराए, ठीक है। इस तीनों प्रोसेस के बाद जो हमको कंपाउंड क्रिस्टल के जैसा, क्रिस्टल के जैसा, ठीक है, क्रिस्टल के जैसा यौगिक प्राप्त हुआ, ठीक है, क्रिस्टल के जैसा जो यौगिक प्राप्त हुआ उसी यौगिक को क्या कहते हैं, योगात्मक यौगिक कहते हैं, यानी क्या कहते हैं, Addition Compound कहते हैं, ठीक है। क्या कहेंगे, एडिशन, Addition Compound कहेंगे, Addition compound कहेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला काम क्या करना है, मिलाना है। दूसरा काम क्या करना है, वाष्पीकृत करना है। तीसरा काम क्या करना है, संघनित कराना है। संघनित कराने के बाद जो क्रिस्टल के जैसा यौगिक प्राप्त होगा उसी यौगिक को क्या कहेंगे, Addition Compound कहेंगे, ठीक है। तो इसी का डिफिनेशन हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला काम क्या करना है, सबसे पहला काम क्या करना है, आपस में मिश्रित करना है, ठीक है। मिश्रित करने के बाद क्या होगा, एक मिश्रण प्राप्त होगा। दोनों के जलीय विलयन को क्या करना है, मिश्रित करना है। मिश्रित करने के बाद एक मिश्रण प्राप्त होगा, उसको क्या कराना है, वाष्पीकृत कराना है, ठीक है। उसका क्या कराना है, वाष्पीकरण कराना है। वाष्पीकरण कराने के बाद उस, उसको क्या कराना है, संघनित कराना है। संघनित कराने के बाद क्रिस्टल के जैसा जो यौगिक प्राप्त होगा, ठीक है, उसी यौगिक को क्या कहेंगे, Addition compound, ठीक है। अब इस दोनों मिश्रण को मिलाने का एक रेशियो होता है, ठीक है। जैसे ये x का जलीय विलयन बना लिए, y का जलीय विलयन बना लिए, ठीक है। दोनों को मिलाने का एक रेशियो में मिलाना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि जितना मन हुआ उतना मिला दिए, तो उस रेशियो को कहते हैं स्टोकोमेट्रिक रेशियो, ठीक है। क्या कहते हैं, स्टोकोमेट्रिक रेशियो। जैसे मान लीजिए एग्जांपल के लिए, जैसे M G C L two है, ठीक है, M G C L two है, तो Mg कितना है, एक है, Cl2 कितना है, दो है। तो अगर हम Mg एक ठो ले रहे हैं, एक पीस Mg ले रहे हैं, तो Cl2 कितना, Cl कितना लेना पड़ेगा, दो लेना पड़ेगा। तो इसी रेशियो को कहते हैं स्टोकोमेट्रिक रेशियो। अगर Mg के साथ दो क्लोरीन का यूज है, अब मान लीजिए ज्यादा क्लोरीन ले लिए, दस क्लोरीन ले लिए, तो इसमें से आठ क्लोरीन क्या हो जाएगा, बच जाएगा। अगर आप एक Mg लिए हुए हैं और क्लोरीन मान लीजिए दस गो ले लिए, ठीक है, तो क्लोरीन, लेकिन एक Mg के साथ दो ही क्लोरीन कंपाउंड बनाएगा, ठीक है, दो ही, एक Mg के साथ दो ही क्लोरीन जाएगा, ठीक है, उसके अलावा आठ बच जाएगा, तो बच जाएगा इसका मतलब बेकार हो जाएगा, ठीक है। तो उस इसी रेशियो को एक और दो जो है, एक Mg के लिए दो क्लोरीन है, यही जो रेशियो हुआ उसी को कहते हैं स्टोकोमेट्रिक रेशियो, ठीक है। तो उसी तरीके से x और y को जो मिश्रित करना है, किस रेशियो में मिश्रित करना है, स्टोकोमेट्रिक रेशियो में, ठीक है। तो इसका क्या करना है, या तो सिंपल या फिर साल्ट सॉल्यूशन बनाना है। सिंपल या फिर साल्ट सॉल्यूशन को क्या करते हैं, मिश्रित करते हैं। मिश्रित, ये सिंपल हो गया या फिर साल्ट, सिंपल या साल्ट सॉल्यूशन जो भी बोलो, दोनों को क्या करेंगे, मिश्रित करेंगे। मिश्रित करने के बाद क्या होगा, एक मिश्रण प्राप्त होगा। इस मिश्रण को क्या कराएंगे, वाष्पीकृत कराएंगे। वाष्पीकृत कराने के बाद क्या होगा, इस वाष्प को जमा करेंगे। वाष्प को जमा करने के बाद क्या करेंगे, संघनित करा लेंगे। संघनित कराने के बाद क्या होगा, क्रिस्टल के जैसा यौगिक प्राप्त होगा। इसी यौगिक को क्या कहेंगे, Addition Compound कहेंगे, ठीक है, या योगात्मक यौगिक कहेंगे, ठीक है। तो चलो देखो डिफिनेशन इसका क्या होगा Addition Compound का। जब दो सिंपल या साल्ट सॉल्यूशन को किस रेशियो में, स्टोकोमेट्रिक रेशियो में, ठीक है, दो, जब दो सिंपल या साल्ट सॉल्यूशन को स्टोकोमेट्रिक रेशियो में क्या करते हैं, मिश्रित किया जाता है, तब हमें एक मिश्रण प्राप्त होता है। क्या होता है, एक मिश्रण प्राप्त होता है जिसका वाष्पीकरण कर अंततः जब इसे संघनित किया जाता है तब हमें क्रिस्टल के जैसा यौगिक प्राप्त होता है, जिसे योगात्मक यौगिक कहते हैं, ठीक है, जिसको क्या कहते हैं, योगात्मक यौगिक। सबसे पहला क्या कराना है, मिश्रित कराना है, मिश्रित कराना है और किस रेशियो में, स्टोकोमेट्रिक रेशियो में। मिश्रित कराने के बाद क्या करना है, उसको वाष्पीकृत कराना है। वाष्पीकृत कराने के बाद क्या करना है, संघनित कराना है। संघनित कराने के बाद क्रिस्टल के जैसा जो यौगिक प्राप्त होगा उसी यौगिक को क्या कहेंगे, Addition Compound कहेंगे, योगात्मक यौगिक कहेंगे, ठीक है। चलिए अब एग्जांपल देखते हैं Addition Compound का, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक KCl है, KCl का जलीय विलयन बनाए, AQ मतलब क्या हो गया, जलीय विलयन, ठीक है, और MgCl2 है, ठीक है, दोनों का क्या किया, जलीय विलयन बना लिए। उसके बाद उसको क्या करवाए, वाष्पीकृत करवाए। सबसे पहला नंबर में क्या करवाए, जलीय विलयन बनाए। KCl का भी जलीय विलयन बनाए और MgCl2 का भी क्या किया, जलीय विलयन बनाए। तो जलीय सबसे पहला काम जो हो गया वो क्या हो गया, जलीय विलयन बनाना हो गया। दो नंबर इसलिए लिखा गया यहाँ दो, कि दो नंबर में क्या किया, उसको वाष्पीकृत कराए। दो नंबर में क्या किया, उसको वेपोराइजेशन कराए, यानी कि क्या किया, वाष्पीकृत कराए, ठीक है। तीन नंबर में क्या किया, कंडेंसेशन करवाए। कंडेंसेशन का मतलब क्या करवाए, संघनित करवाए, ठीक है। Addition Compound उसी को कहते थे ना। दो एक्वस ये सिंपल या साल्ट सॉल्यूशन को क्या करते थे, स्टोकियोमेट्रिक रेशियो में मिश्रित किया जाता था, तब एक मिश्रण प्राप्त होता था। इस दोनों को मिश्रित किया जाएगा तब एक मिश्रण प्राप्त होगा। उस मिश्रण को क्या करेंगे, वाष्पीकृत कराएंगे। वाष्पीकृत कराने के बाद क्या कराएंगे, संघनित कराएंगे। संघनित कराने के बाद जो क्रिस्टल के जैसा यौगिक प्राप्त होगा उसी यौगिक को क्या कहते हैं, योगात्मक यौगिक कहते हैं, ठीक है। ये Addition Compound हो गया, मतलब क्या हो गया, योगात्मक यौगिक हो गया, ठीक है। इसको लिखने का तरीका बस सेम सेम लिख देना है। KCl है, KCl लिख दिए, ठीक है। उसके बाद MgCl2 है, डॉट देके क्या लिख दिए, MgCl2 लिख दिए, ठीक है। तो ये क्या हो गया, Addition Compound हो गया, ठीक है। क्या है, Addition Compound का सारा रूल फॉलो कर रहा है। Addition Compound का क्या था परिभाषा, सबसे पहला काम क्या करना था, जलीय विलयन बनाना था। उसके बाद जलीय विलयन को मिलाना था, मिलाने के बाद क्या हो जाएगा, क्या करना था, वेपोराइजेशन करना था, वाष्पीकृत करना था। उसके बाद क्या कराना था, संघनित कराना था। संघनित कराने के बाद क्रिस्टल के जैसा जो यौगिक प्राप्त होगा उसी यौगिक को क्या कहते थे, Addition Compound कहते थे, ठीक है, कंपाउंड कहते थे। और लिखने का तरीका क्या हो जाएगा, KCl था, KCl लिख दिए, उसके बाद डॉट दे दिए, MgCl2 था, MgCl2 लिख दिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका Addition Compound बन गया। जैसे दूसरा है, ये KCl है, KCl का जलीय विलयन बनाए, NH3 है, NH3 का भी जलीय विलयन बना लिए। अब इस दोनों को मिश्रित करा लेंगे। सबसे पहला काम क्या हो गया, मिश्रण कराना, ठीक है। मिश्रण कराने के बाद दो नंबर में क्या हो जाएगा, इसको वाष्पीकृत करवा देंगे, वेपोराइजेशन करवा देंगे, ठीक है। और उसके बाद तीस नंबर, तीसरे नंबर में क्या करवा देंगे, इसको कंडेंसेशन करवा देंगे, यानी संघनित करा देंगे। संघनित कराने के बाद जो आपका रवादार क्रिस्टल के जैसा यौगिक प्राप्त होगा उसी यौगिक को क्या कहेंगे, योगात्मक यौगिक या Addition Compound, ठीक है। और लिखने का तरीका वही रहेगा, KCl है, KCl लिख दिए, उसके बाद डॉट दे दिए, उसके बाद NH3 है, NH3 लिख दिए, ठीक है। ये भी क्या हो गया आपका Addition Compound, ठीक है।
अब तीसरा देखिए Fe CN2 है, इसका जलीय विलयन बना लिए, फोर के सी एन है, इसका भी क्या किए, जलीय विलयन बना लिए। दोनों का जलीय विलयन क्या किए, एक मिश्रित कर लेंगे, दोनों के जलीय विलयन को क्या कर लेंगे, मिश्रित कर लेंगे, ठीक है। मिश्रित करना सबसे पहला काम था, पहला काम क्या था, मिश्रण करना था। दूसरा काम क्या था, उसको वाष्पीकृत कराना था। तीसरा काम क्या था, कंडेंसेशन कराना था, संघनित करवाना था। उसके बाद जो रवादार यौगिक प्राप्त होगा उसी यौगिक को क्या कहते थे हम लोग, Addition compound, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ दो टाइप का यौगिक है, ये वाला KCl MgCl2 और KCl NH3, ये दोनों एक टाइप का यौगिक है और इस यौगिक को कहते हैं डबल सॉल्ट। क्या कहते हैं, डबल सॉल्ट, ठीक है। KCl dot MgCl2 और KCl N dot NH3, ये दोनों जो यौगिक है, इस टाइप के यौगिक को क्या कहते हैं, डबल सॉल्ट। और इसमें देखिए क्या है, स्क्वायर ब्रैकेट है, स्क्वायर ब्रैकेट है, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, जटिल यौगिक हो जाएगा, ठीक है। इसी को कहते हैं Coordination Compound, जो कि हम लोग को पढ़ना है, ठीक है। इसी को क्या कहते हैं, Coordination Compound कहते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ दो टाइप का हो गया, Addition Compound दो टाइप का हो गया, एक तो ये पूरा हो गया, एक ये पूरा हो गया, ये KCl MgCl2 और KCl NH3, जिसको क्या कहते हैं, Doul Salt, Doul Salt, ठीक है, डबल सॉल्ट। और इसको क्या कहेंगे, Coordination Compound या फिर कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, ठीक है, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड या Coordination Compound. Coordination compound का ये स्क्वायर ब्रैकेट अगर आपको दिख रहा है, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, Coordination Compound हो जाएगा, ठीक है। इसका एग्जांपल लिख लेंगे, उसके बाद आगे देखते हैं। अब टाइप्स ऑफ क्या हो जाएगा, addition compound, types of addition compound, ठीक है। तो योगात्मक यौगिक के प्रकार, योगात्मक यौगिक कितने प्रकार के हो जाएंगे, दो प्रकार के, ठीक है। कितना प्रकार का हो जाएगा, दो प्रकार का हो जाएगा। सबसे पहला क्या हो जाएगा, डबल सॉल्ट, ठीक है, द्विक लवण जिसको हिंदी में कहते हैं। और पहला दूसरा क्या हो जाएगा, Coordination Compound, जिसको क्या कहते हैं, सहसंयोजक यौगिक कहते हैं, ठीक है। जिसमें स्क्वायर ब्रैकेट हो जाएगा उसको क्या कहेंगे, सहसंयोजक यौगिक। और सहसंयोजक यौगिक को ही क्या कहते हैं, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कहते हैं, ठीक है। Coordination Compound को ही क्या कहते हैं, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कहते हैं। तो Addition Compound कितना टाइप का हो गया, दो टाइप का हो गया। कितना टाइप का हो गया, दो टाइप का हो गया। सबसे पहला क्या हो गया, डबल सॉल्ट, जिसको हिंदी में क्या कहते हैं, द्विक लवण। और दूसरा क्या हो गया, Coordination Compound, जिसको क्या कहते हैं, सहसंयोजक यौगिक कहते हैं, ठीक है। चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं। तो इसमें MgCl2, KCl और डॉट MgCl, ये क्या हो गया, डबल सॉल्ट हो गया। KCl dot NH3, ये क्या हो गया, डबल सॉल्ट हो गया, द्विक लवण हो गया। ये दोनों क्या हो गया, द्विक लवण। और ये जो यौगिक है ये क्या हो जाएगा, Coordination Compound हो जाएगा, ठीक है।
चलिए अब देखिए Doul Salt किसको कहते हैं, ठीक है, पहले समझ लेते हैं। Doul Salt उसको कहेंगे वो वाला यौगिक जिसका अगर जिसको हम पानी में डालें, जल में डालें, उस वो जो टूटेगा उसके सभी परमाणु जो टूटेंगे वो सामान्य संयोजकता के साथ टूटेंगे, ठीक है। Doul Salt किसको कहते हैं उसके बारे में देखेंगे, ठीक है। द्विक लवण किसको कहते हैं? द्विक लवण उस यौगिक को कहते हैं, अगर मान लीजिए KCl, जैसे अभी तुरंत हम लोग देखें, वो सभी जैसे मान लीजिए द्विक लवण में मान लीजिए K है, ठीक है, द्विक लवण में K है तो K हमेशा जो टूटेगा वो K प्लस वन में टूटेगा। जैसे Cl है तो Cl जो टूटेगा वो हमेशा किस में टूटेगा, माइनस वन में टूटेगा। मतलब अगर Doul Salt को हम लोग जलीय विलयन में डाल रहे हैं, ठीक है, तो वो जो प्रत्येक यौग परमाणु होगा उसका जो सामान्य संयोजकता होगा उसी में टूटेगा, ठीक है। इसका मतलब KCl में, सॉरी Doul Salt में जितना भी परमाणु उपस्थित होगा उन सभी का संयोजकता जो होगा वो क्या होगा, सामान्य होगा, ठीक है। उन सभी परमाणुओं का संयोजकता जो होगा वो क्या होगा, समान होगा, ठीक है। और इसको जलीय विलयन में डालने के बाद ये अपने आयन में ही टूटता है, ठीक है। इसको जलीय विलयन में डालेंगे तो क्या होगा, अपने आयन में ही टूटेगा, ठीक है। Cl जैसे माइनस वन में टूटता है तो ये Cl minus one में ही टूटेगा, ठीक है, ना कि माइनस टू में टूटेगा, ठीक है। जैसे Na है, Na किस में टूटता है, Na प्लस वन में टूटता है, ठीक है। तो Na भी क्या होगा, प्लस वन में ही टूटेगा, ठीक है। अगर Doul Salt द्विक लवण है, इसका मतलब इसमें जो परमाणु उपस्थित होगा उसका संयोजकता, संयोजकता समझ में आ रहा है, संयोजकता का मतलब क्या होता है, बंधन बनाने का क्षमता, ठीक है। संयोजकता का मतलब क्या होता है, बंधन बनाने का क्षमता, ठीक है। जितना बंधन बनाएगा वही क्या हो जाएगा, संयोजकता, ठीक है। जितना बंधन बनाएगा वही क्या हो जाएगा, बंधन की संख्या, ठीक है, बंधन की संख्या, जितना बंधन बनाएगा वही क्या हो जाएगा, उसका संयोजकता, ठीक है। तो बंधन बनाने का क्षमता जो होगा, Doul Salt में जितना भी परमाणु उपस्थित होगा उसका बंधन बनाने का जो क्षमता होगा वो क्या होगा, सामान्य होगा। अगर मान लीजिए Na एक बंधन बनाता है तो एक ही बंधन बनाएगा, Cl भी एक बंधन बनाता है तो वो एक ही बंधन बनाएगा, ठीक है। तो मतलब द्विक लवण में जितना भी परमाणु उपस्थित होगा उसका संयोजकता क्या होगा, सामान्य होगा, ठीक है। और इसको जलीय विलयन में डालेंगे तो ये जो टूटेगा वो अपने आयन में ही टूटेगा। जैसे K प्लस वन में टूटता है तो प्लस वन में ही टूटेगा, Cl माइनस वन में टूटता है तो माइनस वन में ही टूटेगा, Na प्लस वन में टूटता है तो प्लस वन में टूटेगा, N माइनस थ्री में टूटता है तो N माइनस थ्री में टूटेगा, H प्लस वन में टूटता है तो H प्लस वन में टूटेगा, ठीक है। तो द्विक लवण उसको कहेंगे जिस जो, ज, द्विक लवण उस यौगिक को कहते हैं, वह योगात्मक यौगिक वह योगात्मक यौगिक जिसमें उपस्थित प्रत्येक परमाणु की संयोजकता क्या होगा, सामान्य होगा, ठीक है। ये क्या होगा, Doul Salt जो है वो क्या है, द्विक लवण क्या है, योगा योगात्मक यौगिक का प्रकार है, ठीक है, योगात्मक यौगिक का ही प्रकार है ना। तो वह योगात्मक यौगिक जिसमें उपस्थित प्रत्येक परमाणु अपने किसमें टूटेगा, अपने आयन में ही टूटेगा और प्रत्येक परमाणु का संयोजकता क्या होगा, सामान्य होगा, असामान्य नहीं होगा, ठीक है। जैसे संयोजकता का मतलब क्या हो जाएगा, बंधन बनाने का क्षमता, ठीक है, या बंधन की संख्या, जितना बंधन वही उसका क्या हो जाएगा, संयोजकता हो जाएगा। जैसे Na का बंधन बनाने का क्षमता कितना है, एक है, क्लोरीन का कितना है, एक है, ठीक है, तो ये नाइट्रोजन का कितना है, तीन है। तो जितना बंधन बनाने का क्षमता है उतना ही बंधन बनाएगा, ठीक है। Doul Salt में अगर कोई परमाणु उपस्थित है तो उसका संयोजकता क्या होगा, सामान्य होगा, ठीक है। द्विक लवण में अगर कोई परमाणु उपस्थित है तो उसका संयोजकता क्या होगा, सामान्य होगा, और उसको जलीय विलयन में डालने के बाद अपने आयन में ही टूटेगा, ठीक है। K प्लस वन में टूटता है तो प्लस वन में ही टूटेगा, Cl minus one में टूटता है तो माइनस वन में ही टूटेगा, Na plus one में टूटता है तो प्लस वन में ही टूटेगा, N माइनस थ्री में टूटता है तो एन माइनस थ्री, ना कि एन माइनस फोर में टूटेगा, ठीक है, एन माइनस फोर में नहीं टूटेगा, ठीक है। तो जब भी मतलब टूटेगा जलीय विलयन में, अगर Doul Salt है इसका मतलब इसको अगर जलीय विलयन में डालेंगे तो इसके परमाणु जो टूटेंगे किस में टूटेंगे, अपने आयन में टूटेंगे, जितना में टूटता है, ठीक है। तो Doul Salt किसको कहेंगे, वह योगात्मक यौगिक। Doul Salt क्या हो जाएगा, वह योगात्मक यौगिक ही होगा, ठीक है, जिसमें क्या होगा, प्रत्येक परमाणु की संयोजकता क्या होगा, सामान्य होगा। संयोजकता क्या होगा, सामान्य होगा, मतलब बंधन बनाने का क्षमता जितना होगा उतना ही बंधन बनाएगा। दो बंधन बनाना है तो दो ही बनाएगा, तीन बनाना होगा तो तीन ही बनाता, अगर तीन बनाता होगा तो तीन ही बनाएगा, ठीक है। तो संयोजकता क्या होगा, समान होगा, और उसको जलीय विलयन जल में डालने के बाद क्या होगा, परमाणु जो टूटेगा वो अपने आयन में ही विघटित होगा, ठीक है, अपने आयन में ही टूटेगा, ठीक है। तो सबसे पहला डिफिनेशन, इसका डिफिनेशन क्या हो जाएगा द्विक लवण का, वह योगात्मक यौगिक, वह योगात्मक यौगिक जिसमें उपस्थित परमाणुओं की संयोजकता क्या होगा, असामान्य नहीं होगा, क्या होगा, सामान्य होगा, ठीक है। वह योगात्मक यौगिक जिसमें उपस्थित परमाणुओं की संख्या क्या होगा, सॉरी परमाणुओं की संयोजकता क्या हो जाएगा, सामान्य होगा, तथा जिसे जल में घुलाने पर क्या होगा, प्रत्येक परमाणु अपने आयन में टूटते हैं, ठीक है। तो आइए डिफिनेशन देखते हैं पहले। वह योगात्मक यौगिक जिसमें प्रत्येक परमाणु की संयोजकता सामान्य होता है, ठीक है। वह योगात्मक यौगिक जिसमें उपस्थित प्रत्येक परमाणु की संयोजकता क्या होता है, सामान्य होता है, तथा जिसे जल में घुलाने पर प्रत्येक परमाणु अपने आयन में विघटित हो जाते हैं, उसे द्विक लवण कहते हैं, ठीक है।
वह योगात्मक यौगिक जिसमें उपस्थित प्रत्येक परमाणु का संयोजकता क्या होगा, सामान्य होगा, ठीक है। जितना बंधन बनाने का क्षमता होगा उतना ही बंधन बनाएगा, ठीक है। तथा जिसे जल में घुलाने पर क्या होगा, परमा-, प्रत्येक परमाणु अपने आयन में ही टूटेगा, ठीक है, अपने आयन में ही टूटेगा, मतलब जितना चार्ज आना चाहिए उतना ही चार्ज आएगा, ठीक है, अपने आयन में ही विघटित हो जाते हैं, उसे ही क्या कहते हैं, द्विक लवण कहते हैं, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। सबसे पहला देखिए, अभी जो एग्जांपल में तुरंत लिखे थे K C L into M G C L two, ये क्या था, एक Addition Compound था, ठीक है। Addition Compound में ही ये क्या हो गया, डुअल सॉल्ट हो गया, डबल सॉल्ट हो गया। इसको क्या किए, जल में डाले, ठीक है, इसको क्या किए, डल, जल में डाले। देखिए के किस में टूटता है, प्लस वन में टूट गया, ठीक है, के था, के प्लस वन में टूट गया। एम जी किस में टूटेगा, प्लस टू में टूटेगा, एम जी किस में टूटेगा, प्लस टू में टूटेगा, ठीक है। और सी एल किस में टूटेगा, माइनस वन में टूटता है, ठीक है। क्लोरीन कितना हो जाएगा, दो एक तीन क्लोरीन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तीन लगा देंगे आगे, ठीक है। कितना क्लोरीन, एक के प्लस वन में टूट गया, एम जी प्लस टू में टूटेगा, और सी एल किस में टूट गया, माइनस वन में, ठीक है। तो जो उसका अपना आयन है उसी में टूट रहा है। देखिए के प्लस वन में टूटता है टूटा है, एम जी प्लस टू में टूटता है टूटा है, सी एल माइनस वन में टूटा है तो टूटता है, ठीक है। तो इसी कारण से ये क्या हो जाएगा, डबल सॉल्ट हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे दूसरा एग्जांपल के C L N S three है, ये इसको जल में डाल रहे हैं, ठीक है। तो जल में डालने के बाद के किस में टूटता है, प्लस वन में टूटेगा, सी एल किस में टूटता है, माइनस वन में टूटेगा, ठीक है। और एन एच थ्री है तो एन किस में टूट जाएगा, माइनस थ्री में, और एच प्लस किस में, प्लस वन में टूटेगा, ठीक है। तो ये पूरा टूट गया किस में, अपने आयन में टूट गया, ठीक है। और प्रत्येक परमाणु का बंधन बनाने का क्षमता भी क्या है, सामान्य है, ठीक है। तो इसी कारण से इसको क्या कहेंगे, डबल सॉल्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट अब देखिए यहाँ क्या है, पहले समझ लेते हैं, ठीक है। चालक जो होता है, कंडक्टर जो होता है, वो दो तरह का होता है, ठीक है। कौन, कितना तरह का होता है, चालक जो होता है वो कितना तरह का होता है, दो तरह का होता है। एक होता है मेटेलिक कंडक्टर, ठीक है, और दूसरा होता है इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर, ठीक है। मान लीजिए एक कोई धातु है, ठीक है, ये मान लीजिए रड है, ठीक है, तो ये क्या होगा, विद्युत का क्या होगा, सुचालक होगा, ठीक है, कंडक्टर होगा। ये क्या करेगा, अगर इधर से इसमें करंट देंगे तो ये करंट यहाँ तक आएगा, ठीक है, करंट क्या होगा, यहाँ तक आएगा, ठीक है। तो इसमें जो करंट का फ्लो होता है, ये जो करंट का फ्लो होता है किसके कारण होता है, फ्री इलेक्ट्रॉन के कारण, ठीक है। किसी धातु में अगर इलेक्ट्रॉन का एक, एक ओर से करंट इस छोर पे आता है तो वो किसके कारण आता है, फ्री इलेक्ट्रॉन के कारण आता है। लेकिन अगर मान लीजिए कोई लिक्विड है, ठीक है, कोई लिक्विड है, इसमें वायर यहाँ पे डाले, ठीक है, और इसमें लिक्विड है, ठीक है, ये क्या हो जाएगा आपका मेटेलिक कंडक्टर हो जाएगा, ठीक है, ये क्या हो जाएगा मेटेलिक कंडक्टर। और कोई लिक्विड है मान लीजिए, ठीक है, इस साइड में करंट डालें और करंट यहाँ आ जाए, ठीक है, करंट कहाँ आ जाए, इस छोर पे आ जाए, तो इसमें जो होगा, इसमें क्या होता है, फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होता, इसमें क्या होता है, आयन होता है, ठीक है। एक छोर से करंट दूसरे छोर ले जाने के लिए इसमें क्या होता है, आयन होता है, ठीक है। तो आयन के कारण से इसमें क्या होता है, एक छोर से दूसरे छोर इलेक्ट्रॉन, ये सॉरी करंट क्या होता है, प्रवाह होता है। इसी को कहते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर, ठीक है। क्या कहते हैं इसको, इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर, और इसको क्या कहते हैं, मेटेलिक कंडक्टर। मेटेलिक कंडक्टर उसको कहते हैं जिसमें फ्री इलेक्ट्रॉन के कारण करंट का प्रवाह होता है, ठीक है। और इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर उसको कहते हैं जिसमें किसके कारण होता है, आयन के कारण इलेक्ट्रिसिटी प्रवाह होता है, ठीक है। तो अब ये बताइए, अगर आयन, ठीक है, आयन ज्यादा होगा, ठीक है, आयन क्या होगा, ज्यादा होगा, तो करंट इलेक्ट्रिसिटी जो होगा, करंट इलेक्ट्रिसिटी भी जो फ्लो होगा वो भी क्या होगा, ज्यादा होगा, ठीक है। अगर आयन कम होता है, ठीक है, अगर कम आयन रहेगा तो करंट इलेक्ट्रिसिटी का प्रवाह भी क्या होगा, कम होगा, ठीक है। तो इसी कारण से करंट इलेक्ट्रिसिटी जो होता है, कंडक्टिविटी जो, अगर इसका चालकता क्या हो जाएगा, अगर आयन इसमें ज्यादा है इसका मतलब इसका चालकता क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। अगर इसमें आयन कम है तो इसका चालकता क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। सेम इसमें अगर फ्री इलेक्ट्रॉन ज्यादा रहेगा तो इसका चालकता क्या हो जाएगा, ज्यादा, और फ्री इलेक्ट्रॉन कम रहेगा तो इसमें चालकता क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। उसी कारण से इसमें भी वो होता है, आयन अगर ज्यादा है तो इसका चालकता क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। अगर इसमें आयन कम है तो इसका चालकता क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। तो इसी चीज को एक हम लोग देख लेते हैं। इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी जो होता है वो समानुपाती होता है किसका, नंबर्स ऑफ आयन का। विद्युत चालकता जो होता है आयन की संख्या का क्या होता है, समानुपाती। यानी कि अगर आयन आपका ज्यादा है, ठीक है, तो उसमें चालकता, विद्युत चालकता भी क्या होगा, ज्यादा होगा, ठीक है। अगर आपका आयन कम है, ठीक है, आयन क्या है, कम है, अगर इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर में आयन कम है तो उसका विद्युत चालकता भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए इसका देखना है NaCl और MgCl2 है, तो इस दोनों में से विद्युत चालकता किसका ज्यादा हो जाएगा। अब NaCl को तोड़िए, NaCl को तोड़िएगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ एक है, यहाँ भी एक है, तो ये क्या करते हैं, इसको पीछे ले जाते हैं, ठीक है, और इसको कहाँ ले जाते हैं, सर पे ले जाते हैं ऐसे, ठीक है। तो इसको तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, Na plus one, one Na plus one हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, वन Cl माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें कितना आयन हो गया, एक आयन हो गया, एक आयन हो गया, तो टोटल कितना आयन हो गया, दो आयन हो गया, ठीक है। इसमें भी कुछ नहीं, यहाँ है तो क्या है, वन है, ठीक है। तो इसको कहाँ ले जाएंगे, पीछे ले जाएंगे, ठीक है, और इसको कहाँ ले जाएंगे, सर पे, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, इस, इसको तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, अपना पीछे तो वन हो जाएगा यहाँ, उसके बाद क्या हो जाएगा, एम जी हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा, दूसरे का क्या ले जाएंगे, सर पे ले जाएंगे तो प्लस टू हो जाएगा, प्लस, अब देखिए टू सी एल के लिए टू क्या हो गया, अपना हो गया, तो टू को क्या करेंगे, पीछे ले जाएंगे, सी एल लिख देंगे, और सी एल के लिए वन ये क्या हो गया दूसरे का, तो इसको कहाँ ला लेंगे, ऊपर ला लेंगे। तो और पहला पे क्या दिया जाता है प्लस, दूसरे पे माइनस। अब देखिए इसमें कितना आयन है, एक आयन है और दो आयन है, तो कितना हो गया टोटल, कितना हो गया, तीन आयन हो गया। तो इसमें दो आयन है, इसमें कितना आयन है, तीन आयन है, तो दोनों में से किसका विद्युत चालकता अधिक हो जाएगा, M G C L two का, तो ये कैसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, ठीक है। इसमें कितना आयन हो जाएगा, दो आयन हो जाएगा, ठीक है, और इसमें कितना आयन हो जाएगा, तीन आयन हो जाएगा, तो ये एरो ऐसे हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसमें डायरेक्ट अगर करना चाहते हैं तो यहाँ कितना एक है, इसमें आयन का संख्या कितना हो जाएगा डायरेक्ट, इसमें भी देखिए एक आयन था यहाँ, एक ये एक एक दो आयन हो गया इसमें, इसमें कितना है, एक है, दो है, दो एक तीन, डायरेक्ट ऐसे भी कर सकते थे, ठीक है। इसमें भी कितना हो जाएगा, एक और दो कितना हो जाएगा, टोटल आयन कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। इसमें कितना आयन हो जाएगा, तीन, यहाँ एक है, यहाँ तीन है, तो कितना हो जाएगा टोटल आयन कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो अब विद्युत चालकता किसका ज्यादा हो जाएगा, तो A L C L three का विद्युत चालकता क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। इसमें इस दोनों में किसका हो जाएगा, M G C L two का, ठीक है। तो मतलब आयन का संख्या अगर ज्यादा रहेगा तो विद्युत चालकता क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा, और आयन का संख्या कम रहेगा तो विद्युत चालकता क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। चलिए आगे है Coordination Compound, ठीक है। Coordination Compound सबसे पहले इसको समझते हैं किसको कहते हैं Coordination Compound, ठीक। Coordination Compound सबसे पहले समझते हैं कि कहते किसको है Coordination Compound. सबसे पहला बात तो Coordination Compound में क्या होगा, एक स्क्वायर ब्रैकेट होगा। सबसे पहला बात क्या होगा, Coordination Compound में क्या होगा, एक स्क्वायर ब्रैकेट होगा, ठीक है। स्क्वायर ब्रैकेट होगा, इसके बीच में मिडिल में क्या होगा, एक मेटल होगा, ठीक है। एक क्या होगा, मेटल होगा, और इसके चारों तरफ क्या हो जाएगा, लिगेंड हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, लिगेंड हो जाएगा। इसके चारों तरफ क्या हो जाएगा, लिगेंड हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहला बात क्या बताया कि Coordination Compound में क्या होगा, सबसे पहला बात क्या होगा, एक क्या होगा, स्क्वायर ब्रैकेट होगा, ठीक है। स्क्वायर ब्रैकेट को कहते हैं कोऑर्डिनेशन स्फीयर। क्या कहते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट को क्या कहते हैं, कोऑर्डिनेशन स्फीयर कहते हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें इसके बीच में क्या हो जाएगा, एक एम हो जाएगा, मेटल हो जाएगा, ठीक है। और इस ये इसके चारों तरफ क्या हो जाएगा, लिगेंड हो जाएगा, ठीक है।
ये क्या हो गया, मेटल हो गया, इसके चारों तरफ क्या हो गया, लिगेंड हो गया, ठीक है। सबसे पहला बात क्या हो गया, स्क्वायर ब्रैकेट हो गया, इसको क्या कहते हैं, कोऑर्डिनेशन स्फीयर कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, कोऑर्डिनेशन स्फीयर कहते हैं, ठीक है। इस एम को कहते हैं सेंट्रल एटम, ठीक है। इसको क्या कहते हैं, इसको क्या कहेंगे, स्क्वायर ब्रैकेट को क्या कहेंगे, कोऑर्डिनेशन स्फीयर, ठीक है। इसको क्या कहेंगे, कोऑर्डिनेशन स्फीयर, सहसंयोजक जालक, ठीक है। और एम को क्या कहेंगे, सेंट्रल एटम, ठीक है। एम को क्या कहेंगे, सेंट्रल एटम, और एल को क्या कहेंगे, लिगेंड, ठीक है। इसको क्या कहेंगे, लिगेंड, ठीक है। अब देखिए इसी को शॉर्ट में हम लोग लिख सकते हैं कैसे। सबसे पहला क्या दे दिए, स्क्वायर ब्रैकेट होगा जो कि कंपलसरी है, अगर coordination compound है तो इसका मतलब क्या होगा, स्क्वायर ब्रैकेट होगा। एम को थोड़ा सा इधर हटा देना है, ठीक है। उसके बाद हमारा लिगेंड है, एल को दे दिए, और जितना होगा लिगेंड उसको मान लीजिए ये एन है, ठीक है। तो यही आपका हो गया coordination compound, ठीक है। जनरली जो Coordination Compound देखने के लिए मिलेगा वो कैसा मिलेगा, इसी तरीके का, ठीक है। इसको क्या कहेंगे, स्क्वायर ब्रैकेट को क्या कहेंगे, कोऑर्डिनेशन स्फीयर, ठीक है। एम को क्या कहेंगे, सेंट्रल एटम, ठीक है। उसके बाद एल को क्या कहेंगे, लिगेंड, और जितना संख्या होगा उसको एन से यहां दिखा देंगे। चार हुआ तो चार, दो हुआ तो दो, मतलब एल का जितना संख्या, जैसे यहाँ एल का कितना संख्या है, चार, तो यहाँ चार हो जाएगा, ठीक है। अगर पांच होता तो पांच हो जाएगा, एन के जगह पे छह होगा तो छह हो जाएगा, ठीक है। तो coordination compound कहेंगे किसको, सबसे पहले इस, इसको जानते हैं, ठीक है। Coordination Compound किसको कहेंगे, सबसे पहला बात तो coordination Compound क्या है, एक योगात्मक यौगिक है, ठीक है। क्या है Coordination Compound, क्या है, एक योगात्मक यौगिक है, ठीक है। जिसमें क्या होगा, कोऑर्डिनेशन स्फीयर होगा। ये क्या होगा, कोऑर्डिनेशन क्या होगा, स्फीयर होगा, जिसको क्या कहते हैं, उपसहसंयोजक जालक कहते हैं, ठीक है। क्या होगा, कोऑर्डिनेशन स्फीयर होगा। इसके अंदर एक क्या होगा, सेंट्रल एटम होगा, ठीक है। एक क्या होगा, सेंट्रल एटम होगा, जिसको क्या कहते हैं, केंद्रीय परमाणु होगा, ठीक है। और इसके चारों तरफ कौन होगा, लिगेंड होगा। इसके चारों तरफ कौन होगा, लिगेंड होगा, ठीक है। और इसको जल में अगर डालते हैं, इसको जल में अगर डालते हैं तो ये अपने आयन में क्या होगा, नहीं टूटेगा, ठीक है। ये क्या होगा, अपने आयन में नहीं टूटेगा। क्यों नहीं टूटेगा, अभी आगे हम लोग देखेंगे, ठीक है। अगर इसको जल में डालेंगे तो क्या होगा, Coordination Compound को अपने आयन में क्या होगा, नहीं टूटेगा, ठीक है। तो सबसे पहला बात Coordination Compound किसको कहेंगे, वह योगात्मक यौगिक जिसमें क्या होगा, कोऑर्डिनेशन क्या होगा, स्फीयर होगा, उपसहसंयोजक क्या होगा, जालक होगा, उसके अंदर क्या होगा, एक सेंट्रल एटम होगा, और सेंट्रल एटम क्या होगा, लिगेंड से चारों तरफ से क्या होगा, घिरा होगा, जो अपने चारों ओर लिगेंड से घिरा होता है, ठीक है। सेंट्रल एटम क्या होगा, लिगेंड के चारों लिगेंड से लिगेंड से क्या होगा, घिरा हुआ होगा।
और जिसको जल में डालने के बाद क्या होगा, अपने आयन में नहीं टूटेगा, ठीक है। डबल सॉल्ट क्या होता था, अपने आयन में टूट जाता था, ठीक है, लेकिन coordination compound क्या होगा, अपने आयन में नहीं टूटेगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए Na है, Na प्लस वन में टूटेगा, लेकिन अगर ये coordination compound में तो Na प्लस वन में नहीं टूटेगा, ठीक है। तो अपने आयन में ये क्या होगा, नहीं टूटेगा। तो सबसे पहला बात coordination compound का अगर डिफिनेशन बनाना होगा तो क्या लिखेंगे, वह योगात्मक यौगिक जिसमें कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर कोऑर्डिनेशन, ये क्या है, कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर एक सेंट्रल एटम उपस्थित होते हैं, एक सेंट्रल एटम उपस्थित होते हैं, जो क्या है, एम है हमारा सेंट्रल एटम, ठीक है, एक सेंट्रल एटम उपस्थित होते हैं जो अपने चारों ओर लिगैंड से घिरा होता है, जो अपने चारों ओर किससे घिरा हुआ होता है, लिगैंड से घिरा हुआ होता है, ठीक है, जो अपने चारों ओर किससे घिरा हुआ होता है, लिगैंड से घिरा हुआ होता है, जिसे जल में मिश्रित करने पर प्रत्येक परमाणु अपने आयन में क्या होगा, नहीं टूटेगा, ठीक है। तो coordination compound का क्या हो गया डिफिनेशन, सबसे पहला बात कोऑर्डिनेशन स्फीयर होगा, उसके अंदर क्या हो जाएगा, सेंट्रल एटम हो जाएगा। सेंट्रल एटम क्या होगा, लिगैंड से चारों तरफ से घिरा हुआ होगा और इसको जल में डालने के बाद ये अपने आयन में नहीं टूटेगा, ठीक है। तो चलिए इसका डिफिनेशन देखते हैं हम लोग, ठीक है। देखिए वह योगात्मक यौगिक जिसमें क्या होगा, उपसहसंयोजक जालक होगा, ठीक है, उपसहसंयोजक जालक होगा, जिसको क्या कहते हैं, कोऑर्डिनेशन स्फीयर कहते हैं, जिसमें उपसहसंयोजक जालक के अंदर एक केंद्रीय क्या होगा, परमाणु, ठीक है, सेंट्रल एटम उपस्थित होते हैं, जो अपने चारों ओर लिगैंड से घिरा होता है तथा जिसे जल में मिश्रित करने पर प्रत्येक परमाणु अपने आयन में विघटित नहीं होते हैं, ठीक है, प्रत्येक परमाणु अपने आयन में विघटित नहीं होते हैं, उसे उपसहसंयोजक यौगिक या जटिल यौगिक कहते हैं, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, उपसहसंयोजक यौगिक कहते हैं या फिर जटिल यौगिक कहते हैं। तो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड या coordination compound में सबसे पहला बात क्या हो जाएगा, या योगात्मक यौगिक हो जाएगा। दूसरा बात क्या हो जाएगा, इसके अंदर क्या, इसमें क्या होगा, कोऑर्डिनेशन स्फीयर होगा, उपसहसंयोजक जालक होगा, जिसके अंदर क्या होगा, एक केंद्रीय परमाणु होगा, एक सेंट्रल एटम होगा, ठीक है। वह सेंट्रल एटम क्या होगा, लिगैंड से चारों तरफ से क्या होगा, घिरा हुआ होगा, ठीक है। और सेंट्रल एटम को, सॉरी, coordination compound को जल में डालने के बाद उसके प्रत्येक परमाणु अपने आयन में क्या होगा, विघटित नहीं होगा। तो उसी यौगिक को क्या कहेंगे, उपसहसंयोजक यौगिक कहते हैं, ठीक है। आइए एग्जांपल देखते हैं हम लोग। जैसे मान लीजिए, हाँ, जैसे ये क्या है, ये क्या हो गया आपका कोऑर्डिनेशन स्फीयर हो गया, ठीक है, ये क्या हो जाएगा आपका कोऑर्डिनेशन स्फीयर हो गया, ठीक है। ये क्या हो गया आपका एम क्या हो गया, सेंट्रल एटम हो गया, ठीक है, ये एम क्या हो गया, सेंट्रल एटम हो गया, और एल क्या हो गया, लिगैंड हो गया, ठीक है।
एम क्या हो गया, लिगेंड हो गया, ठीक है। ये क्या हो गया, स्क्वायर ब्रैकेट क्या हो गया, कोऑर्डिनेशन स्फीयर हो गया। एम क्या हो गया, सेंट्रल एटम हो गया, सेंट्रल एटम हमेशा एक ही रहेगा, ठीक है। और इसके चारों तरफ कौन होगा, लिगेंड होगा, ठीक है। इसी को लिख सकते हैं, एम हो गया सेंट्रल एटम, एल हो गया लिगेंड, इसके चारों तरफ जो घिरा हुआ है, और एन क्या हो गया, लिगेंड का संख्या, जितना लिगेंड रहेगा, जिसमें इसमें कितना है तीन तीन छह दो आठ है, ठीक है। तो एन के जगह पे इसमें कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। तो ये सब क्या हो गया आपका Coordination Compound का ये रूप हो गया, ठीक है। अब देखिए जैसे Coordination Compound का एग्जांपल सबसे पहला PtCl4, इसमें M क्या है, PT क्या है, M है, ठीक है। और लिगेंड के जगह पे कितना है, L के जगह पे कितना है, Cl है, और फोर क्या हो जाएगा, N के जगह पे कितना है, फोर है, ठीक है। तो इसमें स्क्वायर ब्रैकेट है, सबसे पहला बात तो अगर स्क्वायर ब्रैकेट है तो ये क्या हो जाएगा, Coordination Compound हो जाएगा। स्क्वायर ब्रैकेट है तो ये क्या हो जाएगा, Coordination Compound हो जाएगा, ठीक है। इसके अंदर अगर देखा जाए तो सेंट्रल एटम कौन है, पीटी है, ठीक है। और लिगेंड कौन हो जाएगा, सीएल हो जाएगा, और एन के जगह, इस एन के जगह पे कितना है, फोर है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, बाहर क्या उससे मतलब हमको नहीं है, हमको अंदर वाला देखना है, ठीक है। अभी अंदर बाहर वाला अलग चीज है, ठीक है, बाहर वाला अलग चीज है। अंदर वाला में क्या है, सबसे पहला क्या देखेंगे हम लोग, ये स्क्वायर ब्रैकेट, स्क्वायर ब्रैकेट है तो कंफर्म हो गए, तो हो गए कि ये क्या है, Coordination Compound है, ठीक है। सेंट्रल एटम कौन हो जाएगा, एफ हो जाएगा सेंट्रल एटम, ठीक है। एफ क्या हो जाएगा आपका सेंट्रल एटम, ठीक है। और सी एन क्या हो जाएगा आपका एल, सी एन क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा, और सिक्स क्या हो जाएगा आपका एन हो जाएगा, ठीक है। सेंट्रल एटम और लिगेंड पहचानने के लिए अभी आगे देंगे, ठीक है। ये सी एन क्या हो जाएगा आपका लिगेंड हो जाएगा, एफ ई क्या हो जाएगा सेंट्रल एटम यानी कि एम हो जाएगा, और एन ए क्या हो जाएगा आपका, सॉरी एन ए क्या हो गया, बाहर वाला चीज है तो इसको छोड़ देंगे अभी हम लोग। ये क्या हो गया, स्क्वायर ब्रैकेट आ गया, स्क्वायर ब्रैकेट आ गया, इसका मतलब क्या होगा, ये Coordination Compound होगा, ठीक है। इसमें ये एफ ई क्या हो गया, एम हो गया, सेंट्रल एटम हो गया, और सीएल क्या हो गया, लिगेंड हो गया, एल हो गया, और एन के जगह पे क्या है, फोर है, ठीक है, ईटीसी। तो ये सभी क्या है, Coordination Compound के एग्जाम्पल है, ठीक है। इसको लिख लेना, ये क्या हो जाएगा, सेंट्रल एटम हो जाए, सॉरी कोऑर्डिनेशन स्फीयर हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा आपका सेंट्रल एटम हो जाएगा, ठीक है, और ये आपका क्या हो जाएगा, लिगेंड हो जाएगा, ठीक है। उसके नीचे एग्जाम्पल में लिख लेना इसको। अब देखिए इसको जली विलयन में डालने के बाद ये कैसे टूटेगा, ठीक है। K four F E C N six है, इसको जल में डाल दिए, ठीक है। अब इसको तोड़ना कैसे है, जैसे देखिए फोर है तो फोर को कहाँ ले जाएंगे, पीछे, ठीक है। फोर को कहाँ ले जाएंगे, पीछे, तो फोर को ले आए पीछे, यहाँ कुछ नहीं तो वन है, तो इसको कहाँ ले जाएंगे, सर पे ले जाएंगे ऊपर में, ठीक है। कहाँ ले जाएंगे इसको, इसको कहाँ ले जाएंगे, यहाँ पे, ठीक है। तो देखिए फोर हो गया, ये फोर कहाँ चला गया, पीछे चला गया, इन डॉट दे दिए। उसके बाद के था, के रख दिए। उसके बाद यहाँ जो वन था इसको कहाँ ले गए, ऊपर, ठीक है, तो ऊपर रख दिए। और इस पर पहला पे कितना हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा। अब यहाँ कुछ ये वन क्या हो जाएगा, अपना हो जाएगा, तो वन को कहाँ ले जाएंगे, पीछे, ठीक है। F E C N six है, F E C N six लिख दिए, पूरा लिख दिए, ठीक है। और इस ये फोर, इसके लिए ये फोर क्या हो गया, दूसरा, तो इसको कहाँ ले आएंगे, ऊपर ले आएंगे, तो माइनस फोर हो जाएगा, ठीक है। अब दूसरा देखिए के थ्री है, थ्री इसके लिए कहाँ चला जाएगा, पीछे चला जाएगा, ठीक है, पीछे चला जाएगा। और ये यहाँ कुछ नहीं तो कितना है, वन है, तो ये वन कहाँ चला जाएगा, ये वन चला जाएगा आपका ऊपर, ठीक है, ये वन चला जाएगा ऊपर, तो थ्री पीछे चला गया, डॉट हो गया, के हो गया, प्लस कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। F E C L six के लिए वन क्या हो गया, अपना हो गया। और उसके बाद इस पूरे को लिख देंगे, जैसा है वैसे लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद क्या हो जाएगा, यहाँ इसके लिए ये थ्री क्या हो गया, दूसरे का तो क्या ले आएंगे, ऊपर ले आएंगे और क्या दे देंगे, माइनस, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, इसको भी सेम तरीके से तोड़ सकते हैं, टू इसमें क्या हो जाएगा, अपना हो जाएगा, तो इसको कहाँ ले जाएंगे, पीछे, ठीक है, टू ले गए पीछे। उसके बाद यहाँ कुछ नहीं है तो क्या है, वन है, तो इसको कहाँ ले जाएंगे, इसके ऊपर ले जाएंगे, ऐसे यहाँ पे ले आएंगे, ठीक है। तो यहाँ ले आए प्लस वन, ठीक है। अब वन क्या हो जाएगा, पीछे आ जाएगा, N I C L four हो गया तो कितना हो गया इस पर, और ये टू क्या हो गया दूसरे का, तो इसीलिए इसको ऊपर ले आएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस टू, ठीक है। तो अब देखिए ये अपने आयन में टूट रहा है या नहीं टूट रहा है, देखिए के प्लस वन टूट गया अपने आयन में, ठीक है, के प्लस वन में टूटता है तो टूट गया, लेकिन एफ ही देखिए तो टूटा अपने आयन में नहीं टूटा, ये पूरा कंप्लीट टूटा है, ठीक है, ये पूरा टूटा है, ठीक है, तो ये अपने आयन में नहीं टूटा, ठीक है। तो अभी तुरंत हम लोग पढ़े थे Coordination Compound क्या होगा, जल जल में मिश्रित करने पर प्रत्येक परमाणु अपने आयन में विघटित नहीं होते हैं, ठीक है। तो विघटित नहीं हो रहा है, देखिए यहाँ एफ ई क्या हो रहा है, अपने आयन में विघटित हो रहा है, सी एन सिक्स भी अपने आयन में विघटित नहीं हो रहा है, ठीक है। इसमें भी F E C L six पूरा टूट रहा है, ना कि एफ ई अलग टूट रहा है, सी एल अलग टूट रहा है, ठीक है। इसमें भी N I C L four ये पूरा अलग हो रहा है, ठीक है, ना कि अपने अकेले अकेले, एन आई अलग टूटता, सी एल अलग टूटता, तब ना अपने आयन में टूटता, अलग अलग टूटता, लेकिन ये क्या हो रहा है, ये कंप्लीट टूट रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आप लोगों का, अपने आयन में नहीं टूट रहा है, ठीक है। तो सबसे पहला बात आज हम लोग क्या देखें, Coordination Chemistry किसको कहते हैं। Coordination Chemistry किसको कहते हैं, वो वाला केमिस्ट्री जिसमें हम लोग किसके बारे में पढ़ते थे, रसायन का वह शाखा जिसमें हम लोग किसके बारे में पढ़ते थे, जटिल यौगिक के बारे में, ठीक है, जटिल यौगिक के बारे में पढ़ते थे, उसी को क्या कहते थे, Coordination Chemistry, ठीक है। रसायन का वह शाखा जिसमें हम लोग किसके बारे में पढ़ते थे, जटिल यौगिक के बारे में, ठीक है। और जटिल यौगिक में क्या होगा, ऐसा होगा, स्क्वायर ब्रैकेट होगा, और जटिल यौगिक को ही क्या कहते हैं, Coordination Compound कहते हैं, ठीक है। रसायन का वह शाखा जिसमें हम लोग किसके बारे में पढ़ते थे, जटिल यौगिक के बारे में पढ़ते थे, उसी को क्या कहेंगे हम लोग, उपसहसंयोजक रसायन या Coordination Chemistry, ठीक है। उसके बाद क्या देखें, Addition compound. Addition compound किसको कहते थे? दो पदार्थ को क्या करते थे, मिश्रित करते थे। दो सिंपल या साल्ट सॉल्यूशन को मिश्रित करने के बाद क्या होता था, एक मिश्रण प्राप्त होता था। उस मिश्रण को क्या कराते थे, वाष्पीकृत करवाते थे। वाष्पीकृत कराने के बाद उसको क्या कराते थे, वाष्पीकृत कराते थे। वाष्पीकृत कराने के बाद उसको क्या कराते थे, संघनित कराते थे। संघनित कराने के बाद क्या होता था, क्रिस्टल के जैसा, रवादार के जैसा क्या होता था, हमको यौगिक प्राप्त होता था। उसी यौगिक को क्या कहते थे, Addition Compound कहते थे, ठीक है। उसी यौगिक को क्या कहते थे, Addition compound. तो Addition compound किसको कहेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, मिलाएंगे, उसके बाद उसको क्या कराएंगे, वाष्पीकृत करवाएंगे, उसके बाद क्या कराएंगे, संघनित कराएंगे। संघनित कराने के बाद जो क्रिस्टल के जैसा यौगिक प्राप्त होगा उसी को क्या कहेंगे हम लोग, योगात्मक यौगिक या Addition Compound, ठीक है। दो, जब दो सिंपल या साल्ट सॉल्यूशन को आपस में और किस रेशियो में मिलाना था, स्टोकोमेट्रिक रेशियो में मिश्रित करते थे। दोनों को मिश्रित करते थे किस रेशियो में, स्टोकोमेट्रिक रेशियो में, ठीक है। जब दो सिंपल या साल्ट सॉल्यूशन को आपस में स्टोकोमेट्रिक रेशियो में मिश्रित किया जाता है तब हमें एक मिश्रण प्राप्त होता है जिसका वाष्पीकरण कर अंततः जब इसे संघनित किया जाता है तब हमें क्रिस्टल जैसा यौगिक प्राप्त होता है जिसे योगात्मक यौगिक कहते हैं, ठीक है। सबसे पहला काम क्या कराना था, जली विलयन बना के मिश्रण प्राप्त करना था। दूसरा काम क्या था, वेपोराइजेशन कराना था। तीसरा काम क्या था, कंडेंसेशन करवाना था। पहला काम क्या था, मिश्रण प्राप्त करना था। दूसरा काम क्या था, वाष्पीकृत कराना था। तीसरा काम क्या था, संघनित कराना था, ठीक है। उसके बाद क्या पढ़े, Types of Addition Compound. कितना टाइप का होता था, दो टाइप का, ठीक है। Addition Compound कितना टाइप का होता था, दो टाइप का। सबसे पहला क्या था, Doul Salt, ठीक है, और दूसरा क्या था, Coordination Compound, ठीक है। दूसरा क्या था, Coordination Compound, ठीक है। सबसे पहला क्या था, Doul Salt, और दूसरा क्या था, Coordination Compound. Doul Salt किसको कहते थे, वो वाला योगात्मक यौगिक जिसमें उपस्थित प्रत्येक परमाणु का संयोजकता जो था, वैलेंसी जो था, वो क्या होता था, सामान्य होता था। दो बंधन बनाता है तो दो बंधन ही बनाएगा, तीन बंधन बनाता है तो तीन बंधन ही बनाएगा, ठीक है। और उसको जल में, Doul Salt यौगिक को अगर जल में डालते थे तो वो अपने आयन में ही टूटता था। जैसे Na प्लस वन में टूटता है तो वन प्लस वन में ही टूटेगा, ठीक है, दूसरे में नहीं टूटेगा, ठीक है। प्रत्येक परमाणु अपने किस में टूटेगा, अपने आयन में ही विघटित होता है, ठीक है। उसी को क्या कहते थे, कोऑर्डिनेशन सॉरी Doul Salt कहते थे, ठीक है। Doul Salt का एग्जांपल क्या क्या था, KCl MgCl2 को जल में डाले थे तो किसमें किसमें टूटा था, K प्लस में, Mg प्लस टू में और थ्री Cl माइनस में, ठीक है, और KCl NH3 था, ठीक है। उसके बाद क्या पढ़े हम लोग, विद्युत चालकता। विद्युत चालकता जो होता था वो क्या होता था, आयन की संख्या के समानुपाती होता था। विद्युत चालकता जो होता था वो क्या होता था, आयन की संख्या के समानुपाती। जिसमें आयन ज्यादा उसका विद्युत चालकता भी क्या हो जाएगा, ज्यादा। जिसमें आयन कम रहेगा उसमें विद्युत चालकता भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। तो आयन के समानुपाती होता था क्या, विद्युत चालकता, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखें Coordination Compound. Coordination Compound किसको कहते थे, वह योगात्मक यौगिक जिसमें क्या होगा, कोऑर्डिनेशन स्फीयर होगा। सबसे पहला बात क्या होगा, कोऑर्डिनेशन स्फीयर होगा, ठीक है। और कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर क्या होगा, सेंट्रल एटम होगा, ठीक है, सेंट्रल एटम होगा, सेंट्रल एटम होगा जिसको किससे दिखाते थे, एम से। और ये एम क्या होगा, लिगेंड से चारों तरफ क्या होगा, घिरा हुआ होगा, ठीक है। इसी को क्या कहते थे, Coordination compound. और इसको जल में डालने के बाद ये अपने आयन में क्या होता था, नहीं टूटता था, ठीक है। तो उसी को, उस यौगिक को क्या कहते थे, Coordination compound. Coordination compound किसको कहेंगे, सबसे पहला बात क्या होगा, कोऑर्डिनेशन स्फीयर उपस्थित होगा, उसके अंदर क्या होगा, एक सेंट्रल एटम होगा जिसको एम से दिखाते थे, और ये क्या हो जाएगा, सेंट्रल एटम के चारों तरफ क्या होगा, लिगेंड घिरा हुआ होगा, और इसको जल में डालने के बाद अपने आयन में नहीं टूटेगा, ठीक है। इसको कैसे लिखते थे, एम एल और ये एल का संख्या एन, ठीक है। ये क्या था, Coordination Compound था, ठीक है। और Coordination Compound का एग्जाम्पल क्या ले सकते हैं, P T C L four, K three F E C N six, ये सब क्या था, Coordination Compound था, ठीक है।